हेलो एवरीवन, मैं Dr Vandana Malviya और वीडियो में कंटिन्यू करेंगे हम topic Averages। लास्ट वीडियो में दो एग्जाम्पल डिस्कस किए थे, इस वीडियो में दो और एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Ram secured 50, 50 and 60 marks in 3 out of 4 papers. Total 4 paper, उसमें से 3 पेपर में राम को कितना मिला? 50, 50 और 60 marks. If he secured 50 marks in aggregate, अगर 4 पेपर में ऑन एन एवरेज उसको कितना मिला? 50 मार्क्स, तो क्वेश्चन क्या पूछा है देखिए, how many marks did he secure in the fourth paper. 3 paper के मार्क्स दिए हुए हैं 50, 50 और 60, तो आप देखें 3 पेपर के मिला के कितने हो जाएंगे? 50 प्लस 50 प्लस 60, 160। 4 पेपर के एग्रीगेट कितना दे रखा है? 50, तो 4 पेपर में मिला के कितने हो जाएंगे? 50 मल्टीप्लाइड बाय 4, 200। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? 3 पेपर के मार्क्स दिए हुए थे तो हमने टोटल कैलकुलेट कर लिया 160। चारों पेपर के मिला के एवरेज बता रखा था 50, तो टोटल कितने हुए? 50 मल्टीप्लाइड बाय 4, 200। अब आपको ये पूछा है how many marks did he secure in fourth paper. तो अब बताइए 3 में टोटल इतने, चारों का टोटल इतना, तो चौथे पेपर में कितना मिला? क्या करेंगे? 200 माइनस 160, कितना आ जाएगा आपके पास? 40 मार्क्स। तो राम को फोर्थ पेपर में कितने नंबर मिले? 40। क्लियर है? चलिए चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। देखें आप question, the average age of A B C is 20 years. A B T, A B C तीन बंदे हैं और तीनों की एवरेज ईयर कितनी दे रखी है? 20 years. If the average age of A and B is 19 years, what is the C's age? फिर से बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल सामने है, तीन बंदे हैं, तीनों की एवरेज एज दे रखी है। अगर तीनों की एवरेज एज दी हुई है तो हम तीनों की एज का सम बता सकते हैं। एवरेज अगर 20 है तो तीनों का सम कितना हो जाएगा? 20 मल्टीप्लाइड बाय 3 कितना आ जाएगा? 60। If the average of A and B is 19, इसका मतलब हम ए और बी की एवरेज एज जो दे रखी है उससे ए और बी की टोटल एज कैलकुलेट कर सकते हैं। 19 मल्टीप्लाइड बाय 2, 38। अब देखिए इक्वेशन बना दी तो क्वेश्चन जो पूछा गया है वो आप सेकंड्स में बता देंगे। सी की एज कितनी है? ए बी सी तीनों की 60 है, ए और बी की 38 है, तो सी की एज कितनी आ जाएगी? 60 माइनस 38 और 60 माइनस 38 22 ईयर्स। तो सी की एज कितनी हुई? 22 ईयर्स। क्लियर है? तो एवरेज में आपको बहुत सिंपल से एग्जाम्पल मिलते हैं, क्वेश्चन कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं आते हैं। आपको मेन कॉन्सेप्ट समझना है, जो हमें गिवन है उससे आप इक्वेशन फॉर्म करें। इक्वेशन फॉर्मेशन के बाद इजीली रिजल्ट निकल के डेफिनेटली आ जाएगा आपके पास। तो एवरेज टॉपिक को हम यहीं कंप्लीट करेंगे। अगर ज़रूरत हुई तो और वीडियो भी लेके आऊँगी मैं। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए keep watching my videos. Thank you, thanks a lot.